Hello guys, welcome back to my channel. तो आम ऐसी चीज़ है जिसकी बहुत सारी रेसिपियाँ बनती हैं। तो आज हम कुछ खट्टी मीठी सी इसकी रेसिपी बनाने वाले हैं और आपके साथ शेयर करने वाले हैं। तो देखिए यहाँ पे हमने ले लिए हैं आम, कलमी आम। तो इस आम की बनाएंगे हम मुरब्बा। तो आपको ज़्यादा खट्टे वाले आम नहीं लेना है क्योंकि मुरब्बा ज़्यादा टेस्टी नहीं बनता, खट्टे आम की चटनी या अचार अच्छा लगता है। तो यहाँ पे हमने हल्के से मीठे वाले और कलमी आम लिए हैं और उसके सारे छिलटे उतार लेंगे, उसे अच्छे से वॉश कर लेंगे और इस तरीके से किसनी से उसे कीस लेना है। और अगर आप कीसना ना चाहते हो तो इसके बड़े-बड़े से टुकड़े करें, इसका भी मुरब्बा काफ़ी अच्छा बनता है। अब गैस के फ्लेम को बिल्कुल मीडियम रख के हमने बर्तन में आम कीस को चढ़ा दिया है और इसे हल्के से पकने देंगे। पाँच मिनट पकने के बाद इसमें हम कर देंगे शुगर ऐड। शुगर की मात्रा आपको बिल्कुल आम के मुरब्बे के बराबर ही लेना है। जितना आपने आम के कीस की क्वांटिटी ली है उतनी ही क्वांटिटी में आपको शुगर लेना है, तभी ये मुरब्बा खट्टा मीठा बनेगा। तो देखिए एक तरफ हमने इसको ढक के पकने के लिए छोड़ दिए, दूसरी तरफ हल्का सा हम इसमें मेवे ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे हमने ले ली है एक टीस्पून घी, उसमें थोड़ी सी लौंग और इलायची डाल देंगे और बारीक कटा हुआ नारियल और थोड़ी सी चिरौंजी हम यहाँ पे हल्के से फ्राई कर लेंगे। और देखिए फ्राई हो चुकी है और यहाँ पे आम काफ़ी अच्छे से गल चुके हैं। तो धीरे धीरे करके इसमें हल्का सा हम तड़का लगा देंगे। तो इस बर्तन में सारा आम का कीस हम ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से चम्मच चलाते हुए मिक्स कर देना है। और जब तक इसका पानी सूखता है तब तक इसे पकने देना है। इसमें बिल्कुल भी पानी आपको नहीं रहने देना है, नहीं तो ये ख़राब हो सकता है। और आपको अगर इसका सारा पानी आप सुखा देंगे तो इसे एक साल स्टोर करके आप फ्रिज में रख सकते हैं। ये बिल्कुल अच्छा रहेगा, आप बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हैं या रोटी के साथ दे सकते हैं। ये काफ़ी टेस्टी लगता है। जब भी कोई सब्जियों का ऑप्शन ना हो तो आप इस तरीके से आम के मुरब्बे को खाने में इस्तेमाल कर सकते हैं। और बहुत ही कम सामान से और झटपट बन के ये आम का मुरब्बा रेडी हो चुका है और खाने में वाकई बहुत टेस्टी है। तो आज का ये वीडियो, आज की ये हमारी रेसिपी आपको पसंद आती है तो हमारे इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए। Thanks for watching this video.